Hello dear students, मैं रोहित गालियान आप सभी का आपके अपने चैनल Radian Mensa पर स्वागत करता हूं। तो प्यारे बच्चों, आज फिर हम एक और चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं और जिस चैप्टर का नाम है alphabet series, अक्षर समूह श्रृंखला। ये भी आपका एक ऐसा टॉपिक है जहां से एग्जाम के अंदर क्वेश्चन डेफिनेटली आता ही आता है। स्पेशली जो बच्चे ssc exam की तैयारी कर रहे हैं तो यहां से श्योर शॉट आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। और कई बार तो एग्जाम में ऐसा होता है कि प्री एग्जाम में मान लीजिएगा आपका सीजीएल या सीएचएसएल या एमटीएस की मैं बात कर रहा हूं, जहां जहां पर एग्जाम के अंदर reasoning के 25 क्वेश्चन आते हैं तो कम से कम 2 क्वेश्चन आपको यहां से देखने को मिल सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, गलती से भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है और A to Z concept मैं आपके क्लियर करूंगा। अब alphabet series के अंदर मेन चीजें हमें क्या याद रखनी है। सबसे पहले तो हमें याद रखना है प्यारे बच्चों पोजिशनल वैल्यूज ऑफ लेटर्स, अक्षरों का स्थानीय मान, ठीक है ना, पोजिशनल वैल्यूज ऑफ लेटर्स यानी अक्षरों का स्थानीय मान, इसके बारे में हमें जानकारी जरूर होनी चाहिए, अक्षरों का स्थानीय मान। अब जैसे मैं बात करता हूं प्यारे बच्चों, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। जैसे क्वेश्चन है, जैसे क्वेश्चन पर मैं आऊं उससे पहले मैं आपको बताऊंगा, जैसे A to Z letters होते हैं हमारे, तो कुल मिलाकर कितने अक्षर होते हैं? 26। और उन अक्षरों का स्थान अंग्रेजी वर्णमाला में क्या है? 1 से लेकर 26 तक। जैसे ए आता है आपके पहले स्थान पर, तो वहीं जेड आता है 26वें स्थान पर। तो हर अक्षर का क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला में अपना एक स्थान है और उसके आधार पर हम क्या एग्जाम के अंदर क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। जैसे मैं एक क्वेश्चन के माध्यम से आपको क्लियर करने की कोशिश करता हूं प्यारे बच्चों। जैसे मैंने क्वेश्चन लिया, क्वेश्चन क्या लिया मैंने लिया MPQ, उसके बाद मैंने लिया NRT, फिर मैंने लिया बच्चों OTW question mark. अब यहां पर ध्यान दीजिएगा बच्चों, यदि मैं M की बात करता हूं, MPQ, तो इन सभी की पोजिशनल वैल्यू क्या होती है? M होता है 13वें स्थान पर, P आता है 16वें स्थान पर और Q आता है 17वें स्थान पर, ठीक है। इसी प्रकार N जो है वो कौन से स्थान पर आता है? N आता है 14वें स्थान पर, R आता है आपका 18वें स्थान पर और T आता है आपका 20वें स्थान पर। इसी प्रकार जो O है वो आता है 15वें स्थान पर, T जो है वो आता है 20वें स्थान पर और W का पोजिशनल वैल्यू कितना होता है? 23। अब हो क्या रहा है, यहीं पर ध्यान से देखना, लॉजिक यहीं से पता लग जाएगा। 13 से 14 हो गया यानी 1 बढ़ गया, 14 से 15 हो गया यानी 1 बढ़ गया, यहां पर भी 16 से 18 हो रहा है यानी कितना बढ़ रहा है? 2। 18 से 20 हो रहा है तो यहां भी कितना बढ़ रहा है प्यारे बच्चों? 2। 17 से 20 हो रहा है तो यहां कितना बढ़ रहा है? 3 बढ़ रहा है। 20 से 23 हो रहा है तो यहां कितना बढ़ रहा है?
3 बढ़ रहा है। तो प्यारे बच्चों यही कंसेप्ट क्या है एग्जाम के अंदर, यानी सबसे मेन रोल जो होता है ना alphabet series के अंदर, जिस कंसेप्ट का सबसे ज्यादा यूज होता है वो होता है पोजिशनल वैल्यू लेटर्स की। तो हम +1 करेंगे तो क्या आएगा 16th, और 16th place पर जो लेटर आता है वो क्या आता है P। इसी प्रकार +2 करेंगे तो 20 में 2 ऐड करेंगे तो 22, और 22nd place पर क्या आता है V। इसी प्रकार 23 में अब हम 3 ऐड करते हैं तो मिलेगा 26, यानी क्या मिला Z। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ना वो क्या होगा, PVZ। क्या होगा राइट आंसर, PVZ। ये हमारे क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो इस तरीके से हमें क्या है क्वेश्चंस को सोल्व करना है। क्लियर है बच्चों? तो चलिएगा अब क्वेश्चंस की तरफ आते हैं। देखिएगा कंसेप्ट जो क्लियर होंगे ना, यहां पर आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे प्यारे बच्चों क्वेश्चंस की हेल्प से। जो बेसिक कंसेप्ट है, फंडा है, वो मैंने आपको बता दिया है। अब हर क्वेश्चन की अलग अलग वैरायटी है, एग्जाम के अंदर अलग अलग टाइप के क्वेश्चन आते हैं। तो सबसे पहले आपके लिए टाइप भी जानना जरूरी है। अक्सर कई बच्चे तो एग्जाम के अंदर कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये कौन से टाइप का क्वेश्चन आ गया। तो बच्चों क्वेश्चन को देखकर कंफ्यूज नहीं होना, आज सारे टाइप के क्वेश्चन आपके alphabet series में जो आते हैं वो सभी टाइप आपके कवर हो जाएंगे। बस आप पेशेंस के साथ क्या है वीडियो पूरा देखें। जैसे मैं यहां पर बात करता हूं बच्चों, पहला क्वेश्चन है, तो क्वेश्चन बड़ा ही सिंपल है, तो सिंपल तरीके से चलेंगे। जैसे ए का पोजिशनल वैल्यू क्या होता है 1, डी का होता है कितना 4, जी का होता है 7, जे का होता है 10, एम का होता है 13। अब ये पता करना है हमें। तो प्यारे बच्चों यहां पर आपने क्या देखा, 1 से 4 हो गया यानी कितना बढ़ गया 3, 4 से 7 हो गया यानी कितना बढ़ गया 3 बढ़ गया, 7 + 3 होता है 10 और 10 + 3 होता है 13, तो 13 + 3 कितना होगा प्यारे बच्चों 16th। और 16th place पर जो लेटर आता है वो लेटर क्या आता है, P आता है। तो इसका मतलब प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर क्या बन गया, P, जो हमें किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन बी में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर भी क्या होगा, ऑप्शन बी। क्लियर है? तो इसी टाइप से क्वेश्चन आगे देखिएगा, इसी टाइप का सिंगल लेटर का एक और क्वेश्चन यहां पर देखना बच्चों, वही कंसेप्ट सिंपल सा फंडा कि बी आता है सेकंड प्लेस पर, डी आता है फोर्थ प्लेस पर, जी आता है सेवंथ पर, के आता है 11th place पर, पी आता है 16th place पर। अब हमें इसका पता लगाना है। तो प्यारे बच्चों यहां पर मैं देखता हूं तो मैंने क्या देखा, सबसे पहले तो 2 ऐड हुआ, फिर 4 + 3 होता है 7, पहले 2 बढ़ा फिर 3, फिर कितना बढ़ा है 4 बढ़ा है, फिर 11 और 5 16, फिर बढ़ा है 5, तो अगली बार मैं कितना बढ़ा दूंगा 6 बढ़ा दूंगा, तो 16 और 6 कितना हो जाएगा 22, और 22वें स्थान पर जो लेटर आता है वो कौन सा आता है, वी आता है। तो इसका मतलब क्या हुआ प्यारे बच्चों, क्वेश्चन का आंसर बनेगा वी, जो हमें ऑप्शन सी के अंदर दिया गया है। क्लियर है फंडा? तो इस टाइप से आपको क्वेश्चंस को क्या करना है, सोल्व करना है। और देखते हैं अब इस क्वेश्चन की तरफ बढ़ना, क्वेश्चन नंबर 13। यहां पर पोजिशनल वैल्यू क्या है बच्चों, ध्यान दीजिएगा। तो यहां पर M होता है 13, I होता है 9, E होता है 5, A होता है 1, W होता है 23। अब हमें ये पता लगाना है।
तो प्यारे बच्चों कोडिंग डिकोडिंग में जैसे हमने कुछ कंसेप्ट पढ़े थे, 13 से 9 हो रहा है तो यानी -4 हो रहा है, 9 से 5 हो रहा है तो अगेन -4, 5 से 1 अगेन -4, तो सीक्वेंस जो है वो -4 का चल रहा है। 1 - 4 कितना होता है, तो 1 - 4 होता है -3। कोडिंग डिकोडिंग में नंबर कोडिंग में पढ़ा था -3, जब भी वैल्यू लेस देन 0 आती है तो उसमें कितना ऐड करते हैं 26, तो -3 में 26 ऐड करेंगे तो कितना आएगा 23, यानी एक में से 4 घटाएंगे तो आया -3। जब भी वैल्यू आपकी माइनस में आती है तो उसमें 26 जोड़ देंगे और -3 में 26 जोड़ेंगे कितना मिलेगा 23। यानी कंसेप्ट क्या कह रहा है कि -4 ही करेंगे, तो -4 क्या 23 - 4 कितना हो गया 19, और 19th plus पर जो लेटर आता है वो क्या आता है एस। तो इसलिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया एस, जो हमें ऑप्शन ए के अंदर दिया गया है। क्लियर है फंडा? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना बच्चों। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। 3 क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूं, तो इस चौथे क्वेश्चन का आंसर आप मुझे बताएं कमेंट बॉक्स के अंदर कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। क्वेश्चन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल है, पोजीशन वैल्यू के आधार पर करेंगे, आसानी से बना लेंगे। मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ता हूं, क्वेश्चन नंबर 5। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, तो सबसे पहले लेटर्स की पोजीशन वैल्यू लिख लीजिएगा। एम होता है 13, आई होता है 9, के होता है 11, जी होता है 7, आई होता है 9। तो अब हमें यह पता करना है। तो प्यारे बच्चों मैंने यहां पर क्या देखा, सबसे पहले 13 से 9 हुआ है यानी -4 हुआ है, 9 से 11 हुआ यानी +2 हुआ है, 11 से 7 हुआ यानी -4 हुआ है, 7 से 9 हुआ यानी +2 हुआ है। तो एक बार -4, एक बार +2, एक बार -4, एक बार +2, तो अगली बार कितना कम करेंगे, 4 कम करेंगे, और 9 में से 4 कम करेंगे तो कितना आएगा 5, और पांचवें स्थान पर जो अक्षर आता है वो अक्षर क्या होता है ई। तो इसलिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर बन गया ई, जो हमें किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन सी में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्लियर है प्यारे बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये देखना, अब ये तो बड़ा सिंपल सा फंडा है बच्चों, ये सभी के सभी क्या हैं, ध्यान दीजिएगा, ये सभी के सभी क्या हैं, वॉवल्स हैं। ये सभी के सभी क्या हैं, वॉवल्स, यानी स्वर को लिखा गया है, ठीक है, A E I O U। तो अगला स्वर क्या होगा, यू होगा। तो इसलिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन का राइट आंसर क्या आ गया, ऑप्शन ए। ये तो क्वेश्चन बिल्कुल सीधा साधा सिंपल सिंपल सा क्वेश्चन था बच्चों। नेक्स्ट, ठीक है ना। अब इसके अंदर कई बच्चे कंफ्यूज इसलिए भी हो जाते हैं, +4 +4 +6, तो यहां भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो बच्चों कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, यहां पर वोवल्स जब एक साथ दिए गए हैं तो ये परफेक्ट सीक्वेंस बना रहे हैं, एक सीरीज बना रहे हैं किसकी, वोवल्स की, ठीक है ना, स्वर की, तो वही राइट आंसर होगा। इसी प्रकार अगले क्वेश्चन में कॉन्सोनेंट्स हैं, क्या कॉन्सोनेंट्स ही हैं, तो थोड़ा ध्यान से देखना। हाँ, ये सभी के सभी क्या है, कॉन्सोनेंट्स हैं, कॉन्टिन्यूअस कॉन्सोनेंट्स, लगातार व्यंजन लिखे गए हैं।
लगातार क्या लिखे गए हैं? व्यंजन, ठीक है। जैसे डी के बाद अगला व्यंजन आता है एफ, एफ के बाद जी, एच, आई आता है, पर आई क्या है? स्वर, इसलिए जे लिखा गया, और जे के बाद अगला क्या आएगा? के। तो इसलिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? के होगा। तो ये कई बार सिंपल सिंपल क्वेश्चन भी एग्जाम के अंदर आ जाते हैं, इन बातों का ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, अब यहां पर देखना पैटर्न में थोड़ा सा बदलाव है। अब यदि मैं यहां पर बात करता हूं ए, ए से अगला लेटर क्या आता है? बी आता है, तो उसको छोड़ दिया है। उसके बाद यानी यहां पर लिखा गया है एक लेटर, फिर इस ग्रुप के अंदर लिखे गए दो लेटर। डी के बाद क्या आता है? ई आता है, उसको छोड़ दिया। फिर उसके बाद एफ जी एच, तीन लगातार लेटर लिख लिए। फिर उसके बाद छोड़ दिया किसको प्यारे बच्चों? आई को, और उसके बाद चार लगातार लेटर लिख दिए, ठीक है। उसके बाद किसको छोड़ेंगे? एम के बाद अब छोड़ेंगे एन को, और कितने लगातार लेटर लिखेंगे? पांच। और वो पांच लेटर कौन से होंगे? एन के बाद O P Q R S। और क्या ये हमें किसी ऑप्शन में दिए गए हैं? तो क्वेश्चन का राइट आंसर ये बनेगा O P Q R S, जो हमें ऑप्शन बी के अंदर दिए गए हैं। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो ये थोड़ा सा सीरीज क्या है डिफरेंट। मैंने कहा क्वेश्चंस को बस समझिएगा बच्चों, क्वेश्चन के माध्यम से ही आप समझ जाएंगे कि डिफरेंट डिफरेंट लॉजिक किस टाइप के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन में देखना, अब यहां पर यदि मैं पैटर्न को देखता हूं, यहां पर कितने लेटर्स को लिखा गया है एक साथ, इस बार घटते क्रम में यानी रिवर्स ऑर्डर में लिखा गया है। Z Y X W V, कितने लेटर हैं? 5। वी के बाद जो अगला लेटर आता है वो कौन सा आता है? वी के बाद यानी अल्फाबेटिकल रिवर्स ऑर्डर में एक तो यू आता है, यू के अलावा क्या आता है? टी आता है, टी के अलावा एस आता है और आर आता है। यानी कितने लेटर को ग्रुप को रखा गया है? 4। पर यहां पर फिर कितने लेटर लिखे गए उल्टे क्रम में? 4 लिखे गए, Q P O N। N के बाद फिर कौन कौन से बीच में छोड़ दिए गए हैं, ध्यान दीजिएगा। एक तो छोड़ दिया गया है एम, एम से पहले क्या आता है? एल, एल से पहले क्या आता है? के, यानी यहां पर 3 लेटर को बीच में छोड़ दिया गया है, ठीक है। उसके बाद कितने लेटर लिखे गए हैं? 3। पहले 5, फिर 4, फिर 3 लेटर का ग्रुप है। हाँ, पहले 4 लेटर छोड़े, अब 3। अब देखेंगे कितने, एच से जस्ट पहले आता है जी, और जी से जस्ट पहले आता है एफ, और एफ से पहले आता है ई। तो यहां पर 2 लेटर का ग्रुप, तो यहां छोड़े गए हैं 2। अब सीक्वेंस क्या कहती है? पहले 4 लेटर, फिर 3, फिर 2, अब छोड़ा जाएगा 1। डी से जस्ट पहले क्या आता है? सी आता है। पहले 5 लेटर का ग्रुप, फिर 4 का, फिर 3 का, फिर 2 का, तो अब एक ही लेटर का ग्रुप होगा प्यारे बच्चों। और सी से पहले जो लेटर आता है वो क्या आता है? बी। तो क्या ये हमें किसी ऑप्शन के अंदर दिया गया है? बिल्कुल दिया गया है ऑप्शन सी में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। क्लियर है प्यारे बच्चों? तो देखिएगा तरीके को समझिएगा, यहां पर बढ़ते क्रम में लिखा गया था और यहां पर किसमें लिखा गया है? घटते क्रम में। और ये एग्जाम के अंदर कई बार क्वेश्चन आता आता है जहां पर अक्सर बच्चे जल्दबाजी में मिस्टेक करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ, अब पैटर्न में बदलाव है। अब ये लेटर क्लस्टर का ना सबसे ज्यादा टाइप का क्वेश्चन आने वाला है जो एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलता है। इन क्वेश्चन को सोल्व करने का एक ही तरीका देखिएगा, तीन तीन लेटर के ग्रुप दिए गए हैं और आपसे पूछा गया अगला ग्रुप लेटर्स का कौन सा होगा। तो ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने का एक ही तरीका है बच्चों, और वो तरीका क्या है थोड़ा ध्यान से देखिएगा। इनकी पोजिशनल वैल्यू लिख लो, A B C। A होता है 1, बी होता है 2 और सी होता है कितना 3, ठीक है ना। ए बी सी मैंने लिख लिया, ए बी सी। एक मिनट रुकिएगा बच्चों, दोबारा लिखता हूं मैं। लेटर है क्या क्या, ए, फिर एक लेटर है बी, फिर लेटर है क्या सी। इनकी पोजिशनल वैल्यू क्या होती है, इसकी होती है 1, इसकी होती है 2 और इसकी होती है 3। इसके बाद जो अगला ग्रुप है C E G, C E G, C का पोजिशनल वैल्यू होता है कितना 3, ई का होता है 5 और जी का कितना होता है 7 होता है। उसके बाद E H K, E H K लिख लिया बच्चों। उसके बाद है नेक्स्ट है, फिर आता है जी के ओ, जी के ओ, ये होता है 7, ये होता है 11 और ये होता है 15। क्लियर पॉइंट बच्चों। अब यहां पर ध्यान दीजिएगा, हुआ क्या है, 1 से 3 हो गया यानी कितना बढ़ गया 2, ठीक है। ये ई कितना होता है 5 होता है, ई कितना होता है 5 होता है, ठीक है ना। 3 से 5 बढ़ गया 2 बढ़ गया, 5 से 2 7, तो अगला कितना होगा 7 और 2 9 होगा, ठीक है ना। यहां से 2 से 5 हुआ यानी 3 बढ़ा, 5 से 8 हुआ यानी 3 बढ़ा, 8 से 11 हुआ यानी 3 बढ़ा, तो 11 और 3 कितना होगा 14। तो प्यारे बच्चों यानी पहले तो ये वाला बढ़ा है इस तरीके से, इस तरीके से लिंक है, ठीक है ना, और इसका इस तरीके से लिंक है, और फिर इसका होगा कुछ इसके साथ इस तरीके से। तो इस तरीके से क्या है पैटर्न चल रहे हैं। क्लियर है पॉइंट बच्चों, इस तरीके से पैटर्न चल रहे हैं। अब जैसे यहां पर है 3 से 7 यानी 4 बढ़ा, फिर 4 बढ़ा, फिर 4 बढ़ा, फिर 4 बढ़ा, तो 15 और 4 कितना होगा 19। 9th place पर लेटर आता है आई, 14th place पर आता है एन और 19th place पर आता है एस। तो क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, क्वेश्चन का राइट आंसर होगा INS, जो हमें ऑप्शन डी के अंदर दिया गया। क्वेश्चन का राइट आंसर वही होगा। तो सबसे बेस्ट तरीका इस टाइप के क्वेश्चन को सोल्व करने का ये पैटर्न बनता है। जैसे हम अगले क्वेश्चन में लेंगे, सीधा सीधा पोजिशनल वैल्यू लिखो बच्चों, कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। PQR यानी PQR लिख लिया। फिर उसके बाद ONM, ONM M, फिर उसके बाद N K H, N K H, उसके बाद M H C, M H C। अब बच्चों बस लॉजिक ही तो देखना है, -1 -1 -1, तो -1 हो गया 12, यानी कौन सा लेटर L। यहां पर है -3 -3 -3 -3, यानी लेटर कौन सा होगा जो फिफ्थ प्लेस पर आएगा, यानी कि E। यहां पर है -5 -5 -5, 3 - 5 होता है -2, -2 में 26 ऐड करेंगे तो 24, यानी क्या आ जाएगा X। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर बनेगा LEX, जो हमें किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन बी में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर भी यही बनेगा। क्लियर है? नेक्स्ट, अब इस नेक्स्ट क्वेश्चन को और देखना बच्चों ध्यान से, J J J, तो इसको क्या लिखेंगे 10 10 10, फिर है K L M, K L M, फिर है M O Q, M O Q। अब अगला हमें पता करना है, तो यहां पर लॉजिक क्या देखा, पहले है +1, फिर है +2, तो सीक्वेंस क्या कहती है +3 होना चाहिए, यानी 16th और 16th place पर क्या आता है, P आता है। यहां पर पहले +2 है, फिर +3 है, तो सीक्वेंस क्या कहती है +4 होना चाहिए, यानी 19th place पर जो आएगा वो क्या आएगा, S। यहां पर पहले +3 है, फिर +4 है, तो सीक्वेंस कहती है +5 होना चाहिए, यानी 22, और 22nd place पर क्या आता है, V आता है। तो प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, PSV, जो हमें किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन ए में। तो क्वेश्चन का राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। अब नेक्स्ट है बच्चों, जैसे यहां पर इस क्वेश्चन को देखना। अब इस क्वेश्चन में यहां पर दिया गया है T T T T, तो यानी T T T T, position में लिख लो U R W P, U R W P। अगला है S U S U, S U S U, ठीक है। अब अगला पता लगाना है, तो प्यारे बच्चों यहां पर हमने देखा +1 है, फिर -2 है, यहां पर -2 है, फिर +3 है, यहां पर +3 है, यहां -4 है, यहां पर -4 है, फिर +5 है। तो सीक्वेंस कहती है 1 प्लस 1 माइनस 1 माइनस 1 प्लस 1 प्लस 1 माइनस 1 माइनस 1 प्लस, तो प्लस माइनस प्लस यानी प्लस ओवर कितना होगा 3 यानी 22, 22 प्लेस पर क्या आएगा V। ऐसे -2 प्लस 3 तो अब कितना होगा -4 यानी 17th place पर क्या आएगा प्यारे बच्चों Q आएगा। +3 -4 यानी अब होगा +5, कितना आएगा 24, 24th place पर क्या आता है X। -4 प्लस 5 तो अब होगा माइनस का कितना 6 और 15th place पर जो लेटर आएगा वो क्या आएगा O। तो इसलिए प्यारे बच्चों क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा VQXO, और VQXO हमें किस ऑप्शन में दिया गया ऑप्शन सी में, तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बना ऑप्शन सी। तो प्यारे बच्चों इस तरीके से क्वेश्चंस को सोल्व करना है आपने। पोजिशनल वैल्यू आपको अच्छे से याद है, अक्षरों का स्थानीय मान याद है, तो आपका काम बिल्कुल आसान है और सिंपल आप आसानी से कर भी सकते हैं। अगला है क्वेश्चन बच्चों, अब इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहां पर है BB यानी 2 2, CF 3 6, GO 7 15। अब यहां पर देखो बच्चों, यहां पर क्या हुआ है +1 फिर +4 है, तो यानी आप कहेंगे +7 कर देंगे, ठीक है। चलो देखते हैं, यहां पर +4 है, यहां पर +9 है। अब आपने कहा सर यहां +1 यहां +4, इन दोनों में अंतर 3 है, तो +7 करेंगे तो 7 और 7 14, एन तो कहीं भी नहीं दिया गया ना, ठीक है। तो यहां पर 4 है, फिर 5 बढ़ा, तो फिर आप कह दोगे सर 5 के बाद ना 5 और बढ़ाते 9 और 5 14 29, तो वो भी नहीं। तो बच्चों कंसेप्ट है क्या, ध्यान दीजिएगा। 1 क्या होता है, 1 का स्क्वायर 4 होता है, 2 का स्क्वायर 2 4 होता है 2 का स्क्वायर और 9 होता है 3 का स्क्वायर। यानी अगला हम क्या करेंगे 3 का स्क्वायर जोड़ देंगे यानी +9 करेंगे, और 9 और 7 होता है 16 और 16वें स्थान पर आता है P। मिल गया ना बच्चों। यहां पर देखना 2 का स्क्वायर 3 का स्क्वायर, तो अब जोड़ेंगे कितना 4 का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर होता है 16, 15 और 16 31, 31 26 से कितना ज्यादा 5 ज्यादा, यानी कौन सा अक्षर आएगा E। तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बना बच्चों PE, जो हमें किस ऑप्शन में दिया गया ऑप्शन सी के अंदर। नेक्स्ट, अब इस क्वेश्चन का आंसर, क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट लगेगा, चलिएगा क्वेश्चन मैं ही बता देता हूं बच्चों, आपके लिए आगे पूछा जाएगा, क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट हो सकता है ये आपके लिए। T20, P16 और P16, उसके बाद RML, तो RML, फिर PNH, तो PNH, NKD, NKD। अब बच्चों यहां पर ध्यान देना, तो यहां पर आप कहेंगे सर -2 है, यहां भी -2 है, यहां भी -2 है, तो यहां भी -2, 12th और 12th position पर आ गया L। L हमें दिखाई दे रहा है, बिल्कुल क्लियर है।
यहां पर देखना, यहां पर आप कहेंगे सर -3 है, यहां पर +1 है, यहां पर फिर क्या है -3 है, तो एक बार -3 एक बार +1, -3 तो +1, तो यानी क्या होना चाहिए 12, यानी दोबारा L, पर L तो है ही नहीं। तो बच्चों यानी लॉजिक कुछ और है, और वो लॉजिक है क्या, ध्यान दीजिएगा, लॉजिक है क्या, ध्यान दीजिएगा, देखिएगा बच्चों, ध्यान दीजिएगा। 13 और 14 कितना होता है 27, और दोनों यदि दो अक्षरों का स्थानीय मान मिलाकर 27 के बराबर है तो इसका मतलब वो दोनों एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत, अपोजिट। तो यहां पर अपोजिट किया गया है बच्चों, यानी एक बार -3 फिर अपोजिट, फिर -3 तो फिर अपोजिट, और 11 का अपोजिट कितना होगा, 27 में से घटा देंगे 16, और वो 16वें स्थान पर जो अक्षर आता है वो आता है P, और वो हमें ऑप्शन में नजर आ रहा है। यहां पर कंसेप्ट क्या है बच्चों, -4 फिर -4 फिर -4, -4 करने से मिलेगा 0, 0 का मतलब होता है 26, यानी अक्षर जो आएगा वो आएगा Z। अब बस केवल हमें ये देखना है क्या LPZ किसी ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन ए में, तो क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। क्लियर है बच्चों? तो अभी हमारे पास हमने 15 क्वेश्चन डिस्कस कर लिए और आज के क्लास में 25 क्वेश्चन। अभी जो पहले 15 क्वेश्चन डिस्कस किए उनमें हमारे कुछ बेसिक कंसेप्ट थे, पर आजकल एग्जाम के अंदर ट्रेंड थोड़ा सा बदल चुका है बच्चों, और वो बदल क्या है, कुछ नए टाइप के क्वेश्चन आ चुके हैं जो आजकल रिसेंटली एग्जाम के अंदर देखे जा रहे हैं। तो उन नए टाइप के जो क्वेश्चंस हैं उनको आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना, क्योंकि आपके जितने भी आने वाले एग्जाम है उसमें आपको मोस्टली उसी टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो नए टाइप के हैं। पर साथ ही साथ मैंने आपको एक और बात बोली थी कि बच्चों कंटेंट तो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, पर क्या आप एक अच्छे कंटेंट से प्रैक्टिस कर रहे हैं? और जब तक आप एक अच्छे कंटेंट से प्रैक्टिस नहीं करेंगे, विश्वास कीजिएगा आपकी मेहनत क्या है, बेकार है। पढ़ना केवल वहीं से होता है जहां से क्वेश्चन आने के चांसेस होते हैं। तो ऐसा ही कुछ कंटेंट हमारी कंपनी ने आप लोगों के लिए तैयार किया है। तो ये reasoning के दोनों प्रैक्टिस सेट हैं, इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर और हिंदी भाषा के अंदर। जिस बच्चे को जिस लैंग्वेज के अंदर प्रैक्टिस सेट खरीदना है वो प्रैक्टिस सेट खरीद सकता है। वन बाय वन सारे चैप्टर्स की वीडियो आपको अवेलेबल हो रही है और आपका वन टाइम सॉल्यूशन आपको यहीं से मिल जाएगा। मैं आपको पढ़ाऊंगा जिस टाइप वाइज पैटर्न में, उसी टाइप वाइज पैटर्न में आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए यहां से मिल जाएंगे। और ये दोनों ही बुक अवेलेबल है प्यारे बच्चों अमेज़न और फ्लिपकार्ट के ऊपर, जहां से भी आप खरीदना चाहें इन बुक्स को क्या है परचेज कर सकते हैं। साथ ही साथ है किसी बच्चे को यदि लिंक नहीं मिल रहा तो इस वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दोनों बुक्स को खरीदने का लिंक क्या है दिया गया है, अमेज़न का भी और फ्लिपकार्ट का भी। साथ ही साथ जो आपका कमेंट बॉक्स होगा इस वीडियो का, उस कमेंट बॉक्स के अंदर भी क्या है प्यारे बच्चों इसका लिंक दे दिया जाएगा। ठीक है, अब अगली बात, अब आगे बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन को। और जैसे मैंने बताया जैसे जैसे आगे बढ़ते रहेंगे क्वेश्चन का लेवल बढ़ता रहेगा और एक से एक बेहतरीन। तो अब जो बचे हुए 10 क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कुछ ऐसे हैं जो आजकल एग्जाम के अंदर सबसे ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं हम इस क्वेश्चन के साथ।
क्वेश्चन है AKRW, तो सबसे पहले इसकी पोजीशन वैल्यू AKRW लिख ली पोजीशन वैल्यू। अब है DNUZ, DNUZ, फिर है GQXC यानी 3। तो बच्चों ये तो क्वेश्चन कुछ ज्यादा ही सिंपल हो गया है, मुझे लग रहा है, मैंने देख लिया है, तो इस क्वेश्चन का तो आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। मैं अगला क्वेश्चन डिस्कस करता हूं प्यारे बच्चों, इस क्वेश्चन का आंसर आप वीडियो पॉज करके कमेंट बॉक्स में दे बताएं पहले इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इसको ध्यान से देखना, PGLT, PGLT, उसके अलावा RHNU, RHNU, उसके अलावा TIPV, TIPV, उसके अलावा VJRW, VJRW। तो प्यारे बच्चों ये रिसेंटली जो जितने भी एग्जाम हुए हैं उन एग्जाम के अंदर जो reasoning के क्वेश्चन आए alphabet series के, वो ये वाले क्वेश्चन है जो रिसेंटली अभी 2023 में पूछे गए हैं, तो मैं उन्हीं क्वेश्चन को आपको करवा रहा हूं। अब यहां पर समझना है तो काफी बच्चों को समझ आ चुका होगा कि बिल्कुल सिंपल है सर, +2 +2 +2, तो +2 करूंगा तो मिल जाएगा 24, 24 का मतलब हो जाएगा x, ठीक है। 7 से 8 यानी +1 +1 +1 और +1, तो हमें मिल जाएगा 11, यानी क्या मिल जाएगा k। यहीं पर बच्चों यहां पर देखना +2 +2 +2, तो +2 करने से हमें कितना मिलेगा 20, और 20th place पर लेटर क्या आता है T। इसी प्रकार यहां पर एक जोड़ा गया है, फिर एक जोड़ा गया है, फिर एक जोड़ा गया है और फिर एक जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा 24, और 24वें स्थान पर जो आता है x आता है। तो इसलिए क्वेश्चन का आंसर बनेगा XKTX, और ये हमें ऑप्शन डी के अंदर दिया है, तो क्वेश्चन का राइट आंसर भी ऑप्शन डी ही होगा। क्लियर प्यारे बच्चों? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन पर ध्यान दीजिएगा। अब ये है थोड़ा सा डिफरेंट नई टाइप का क्वेश्चन। अब ये कुछ डिफरेंट नहीं, यहां पर यदि आप ध्यान देंगे प्यारे बच्चों तो यहां पर आपको क्या क्या चार चार लेटर के ग्रुप दिए गए हैं और वहां पर क्या है फिल इन the blanks करने के लिए कहा गया है। अब पिछली बार हमने पढ़ा था पिछली क्लास में कॉन्टिन्यूअस पैटर्न सीरीज, तो ये उस टाइप के क्वेश्चन नहीं है बच्चों, ये थोड़े डिफरेंट टाइप के हैं, यानी ये पोजिशनल वैल्यू के ऊपर ही इनका खेल होने वाला है। जैसे मैं यहां पर पोजिशनल वैल्यू लेता हूं, जी कितना होता है, तो जी होता है बच्चों 7, उसके बाद अंडरलाइन है तो इसको अंडरलाइन ही कर लो, एम होता है 13, एक मिनट रुकिएगा, हाँ जी होता है 7, इसको अंडरलाइन ही कर लीजिएगा। एम होता है 13, ए होता है 1। उसके बाद आप इस पर आ जाए, पहले तो ये अंडरलाइन ही कर लो, पहले वाले का तो पता ही नहीं मैं। वी होता है 22, ओ होता है 15 और वाई होता है 25, ठीक है। अब अगले वाले का के टी, तो के होता है 11, टी होता है 20, क्यू होता है 17, तो इसका तो हमें नहीं पता। एम आर, एम होता है 13, ठीक है, आर होता है 18, इसका हमें नहीं पता, यू होता है 21। अगला है बच्चों ओ होता है आपका 15, इसका हमें नहीं पता, यू होता है 21 और एस होता है 19। अब ध्यान से देखना बच्चों सीक्वेंस है क्या, हमें इसका नहीं पता, पर यहां पर हमने देखा +2 है, +2 है, तो बच्चों मैं किस संख्या में 2 जोड़ूं कि 11 मिल जाए, तो यानी इससे पहले हमें कितना, यानी ये 2 जुड़कर ही तो 11 मिला है ना, पैटर्न तो वही चल रहा है, तो यानी यहां पर क्या आएगा, 9 आएगा, और इसलिए 7 और 2 भी कितना होता है, 9 ही होता है। तो यानी हमें यहां पर पहले पे तो क्या मिल गया, 9, क्या मिल गया बच्चों, 9। अब यहां पर एक बात समझने की है कि 9th place पर जो लेटर आता है वो लेटर कौन सा आता है, तो प्यारे बच्चों 9th place पर जो लेटर आता है वो आता है आई, यानी इसका चलेगा, उसको तो बाद में लिखेंगे हम। 9th place पर जो लेटर आता है वो क्या आता है, आई आता है। क्या आता है, आई, ठीक है। एक तो हमारा यहां से मिल गया, अब दूसरे पर आते हैं हम, ठीक है ना, 1 बाय 1 चेक करेंगे बच्चों, ठीक है, एक सेकंड रुकिएगा, हाँ 1 बाय 1 पहले हम सभी को चेक कर लेते हैं। अब यहां पर था, इसका तो हमें नहीं पता, पर यहां पर पता है -2 हो रहा है, यहां भी -2 हो रहा है, तो यहां भी -2 होगा, यानी क्या आ जाएगा, 16 आ जाएगा। और यानी यहां भी -2 होकर ही आया है, तो किस संख्या में से मैं 2 घटाऊं कि 22 मिल जाए, यानी कि 24। यहां पर 13 से 15 यानी 2 बड़ा है, 15 से 17 यानी 2 बड़ा है, 17 से 19 यानी कितना बड़ा है, 2 बड़ा है, तो यानी क्या आएगा 19, और 19 और 2 कितना होता है 21। इसी प्रकार 1 से 25 यानी -2 हुआ है, ठीक है ना बच्चों, और 21 से 19 में -2 यानी इधर -2 हो रहा है, तो -2 कितने में से होगा, 23 में से, और 25 में से 2 घटाएंगे तो 23 होगा। तो यानी अब बच्चों आपके क्वेश्चन का राइट आंसर क्या बनेगा, ध्यान दीजिएगा। सबसे पहले तो फिल इन the blanks इसका भरेंगे, और ये आपका कौन सा अक्षर आएगा बच्चों, तो ये आपका जो अक्षर आएगा वो आएगा एक्स। क्या आएगा, एक्स, यानी यहां पर तो क्या आ जाएगा बच्चों, यहां पर आ जाएगा एक्स, ठीक है ना। अब उसके बाद नेक्स्ट, अब सीक्वेंस में देखते हैं, अब इसमें फिर यानी ये वाला अक्षर आया है और ये अक्षर क्या होता है, आई, यानी दूसरे ग्रुप में यहां पर क्या आएगा प्यारे बच्चों, तो यहां पर आएगा आई आएगा, ठीक है। अब तीसरे ग्रुप में फिल इन the blanks यहां पर था और 23rd place पर क्या आएगा, डब्ल्यू, तो यानी इसका मतलब यहां पर क्या आएगा प्यारे बच्चों, डब्ल्यू आएगा। उसके बाद यहां पर देखते हैं तो 19th place पर जो लेटर आता है वो आता है एस, तो यानी यहां पर जो लेटर आएगा वो आएगा क्या प्यारे बच्चों, एस। अब उसी के अलावा यदि मैं बात करता हूं तो यहां पर क्या आएगा, पी आएगा बच्चों, 16th place पर पी आता है तो यहां पर क्या आएगा, पी। तो इसलिए प्यारे बच्चों अब जो क्वेश्चन का राइट आंसर है वो क्या बनेगा, X I W S P। तो X I W S P हमें किस ऑप्शन में दिया गया है? ऑप्शन बी के अंदर। तो इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है? वो ऑप्शन बी होगा। ये तो मैंने बिल्कुल कंसेप्ट से बताया। अब थोड़ा फास्ट ट्रैक पे इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे बच्चों वो ध्यान दीजिएगा। जैसे यहां पर है बच्चों, अब लेटर्स की यदि पोजिशनल वैल्यू याद है तो आप डायरेक्टली क्वेश्चन को कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं बच्चों, ध्यान दीजिएगा। Z होता है 26 और U होता है 21, तो 26 में से 5 गए 21, तो 21 में से 5 घटाऊंगा तो कितना आएगा 16, और 16वें स्थान पर क्या आता है? P आता है। और 16 में से 5 घटाऊंगा तो 11, और 11 में से 5 घटाऊंगा तो 6, ठीक है। Y, अब इसका हमें नहीं पता, यहां पता है, ये होता है O 15 और J 10, तो 15 में से कितना घटाया गया है 5, और 10 में से 5 घटाऊंगा तो मिलेगा 5 यानी कि E, तो यानी 5 10 15 यहां आएगा 20 T और 25 यानी आएगा Y। ये भी पता लग गया बच्चों, ठीक है ना। अब चौथे लेटर पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है, एक मिनट सॉरी, हाँ एक मिनट बच्चों, तो 20 25 सेकंड प्लेस पर यह भी पता लग गया। अब थर्ड का नहीं पता, थर्ड का यहां पर 18 है, ये 13 है, 18 में से यानी 5 घटे हैं 13, 13 में से 5 घटाऊंगा H, और 8 में से 5 घटाऊंगा 3 यानी कि C, तो यानी 18 में से 5 जोड़ूंगा 23 यानी कि क्या आएगा W आएगा, ठीक है। अब देखो बच्चों सब कुछ मिल चुका है, W T P H E। मैंने आपको फास्ट ट्रैक में बता दिया कैसे करना है बच्चों। यदि आपको पोजिशनल वैल्यू याद है तो आप फास्ट ट्रैक में सभी लेटर्स में 5 5 घटाया गया था, इसके अलावा और कुछ नहीं किया गया था। तो चलिएगा बच्चों, अब ये मैंने क्वेश्चन बता दिए, तो इस क्वेश्चन का आंसर अब मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन, अब एक और टाइप के क्वेश्चन, अब है ये थोड़ा सा मिक्स किया हुआ है लेटर और नंबर्स को, तो लेटर नंबर को मिक्स किया तो कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है बच्चों, वही कर लो। BO88, तो ये हो गया B2, B को लिख लो 2, ठीक है। O कितना होता है? O होता है 15, और जो नंबर वैल्यू दी गई है वो है 88, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन मार्क यानी यहां क्या आएगा हमें नहीं पता इन तीनों जगह पर, ठीक है। उसके बाद HU80, H होता है बच्चों आपका 8, U होता है आपका 21, और यहां पर क्या है 80 है। KX, K होता है बच्चों 11, X होता है आपका 24 और ये 76 है। N होता है 14, A होता है 1 और ये 72 है। अब बच्चों यहां पर देखना कंसेप्ट है क्या, इनको छोड़ दे आप इन तीनों के बीच में 8 से 11 हुआ यानी 3 बढ़ा, और 11 से 3 14, ठीक है। 21 और 3 24, 24 और 3 27, 27 26 से कितना ज्यादा, 1 ज्यादा। यहां पर क्या हो रहा है बच्चों, -4 -4 हो रहा है। यानी सबसे पहले एक सीक्वेंस है, इस वाली लाइन में +3 हो रहा है तो +3 होगा, तो +3 पर जो आएगा वो क्या है, 3 और 2 5, और पांचवें स्थान पर जो लेटर आता है वो क्या आता है, ई आता है। यहां पर भी कितना जोड़ेंगे, 3, तो 15 और 3 18, और 18वें स्थान पर जो लेटर आता है वो क्या आता है, आर आता है। तो यहां पर कितना करेंगे, -4, तो 28 में से 4 घटाएंगे तो क्या आएगा बच्चों, तो 88 में से 4 घटाने पर क्या आएगा, ध्यान दीजिएगा, तो यहां पर आ जाएगा बच्चों 84। क्या आ जाएगा, 84। तो इसलिए क्वेश्चन का जो आंसर है वो क्या बनेगा, ER 84। तो ER 84 हमें ऑप्शन सी में दिया गया, तो क्वेश्चन का राइट आंसर भी वही बनेगा। क्लियर है बच्चों, ठीक है ना। नेक्स्ट, अब जैसे इसको डायरेक्टली भी रिलेट करके कर सकते हैं, कैसे रिलेट करके कर सकते हैं, एस आता है 19वें स्थान पर, फिर आ गया टी, यानी कितना बढ़ाया गया है, 1 बढ़ाया गया है, तो एक और बढ़ा देंगे, तो एक बढ़ाने से क्या मिल जाएगा, यानी यहां पर मिल जाएगा हमें यू मिल जाएगा। फिर एक बढ़ाने से क्या मिल गया, वी, वी से अगला अक्षर आता है डब्ल्यू। क्लियर है बच्चों। इसी प्रकार देखना, हाँ, 2 बढ़ाने से जे मिल गया, 8 और 2 10, तो 2 मैं बढ़ाऊंगा तो कितना मिलेगा, 10 और 2 12, यानी यू के साथ क्या आएगा, एल आएगा, यू के साथ क्या आएगा, एल आएगा। 12 और 2 14, एन होता है, 14 और 2 16, ठीक है। अब नंबर की बात करता हूं तो ये 16 है, 16 से ये 13 हो रहा है, 16 फिर 13, फिर है 23, फिर है 46। हमें बीच वाला पता करना कि बीच वाला क्या होगा, तो यहां पर तो क्या हुआ है -3, यहां पर हुआ है 2 गुना, तो यानी बच्चों 13 को मैं 2 गुना करता हूं तो कितना होगा, 26 होगा, और 26 माइनस 3 कितना होगा, 23 होगा। तो ये वाला पैटर्न चल रहा है। अब ये भी कि कंफ्यूजन है तो बच्चों अलग अलग करके भी दिखा देता हूं। जैसे ध्यान दीजिएगा S16H, तो S16H, फिर है T13J, T13J, फिर है question mark, question mark, question mark, question mark, V23N, फिर है W46P। तो प्यारे बच्चों यहां पर ध्यान से देखना, यहां पर क्या था, S के बाद आता है T, और T के बाद क्या आता है U, और U के बाद आता है V, और V के बाद आता है W। Clear है। यहां पर -3 किया गया है तो 13 मिल गया, और यहां पर क्या किया गया, मल्टीप्लाई 2 से, तो यानी मैं यहां पर अल्टरनेट में लेके चलेंगे, एक बार 3 घटाया है फिर 2 से गुना किया गया तो 26 आ गया, फिर कितना घटा दिया, 3 घटा दिया। तो पैटर्न समझ गए बच्चों। यहां पर क्या है, एच से 2 लेटर पहले जे, 2 लेटर बाद जे आता है, जे के 2 लेटर बाद एल आता है, और एल से 2 लेटर बाद क्या आता है, एन आता है। क्या आता है बच्चों, एन। 14th इसको एन लिख लीजिएगा, ठीक है। अब उसके एन के 2 लेटर बाद क्या आता है, पी आता है। तो इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर है बच्चों वो क्या बनेगा, U26L। और हमें किस ऑप्शन में दिया गया, ऑप्शन बी में, तो क्वेश्चन का राइट आंसर भी वही होगा।
अब अगले क्वेश्चन का, दो क्वेश्चन इस टाइप के मैंने आपको बताए, तो इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जल्दी से बताएं, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। आगे की ओर बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। हाँ, अब यहां पर देखना बीच में कोमा नहीं है, तो बच्चे ये छोटी छोटी बातों पे भी कंफ्यूज हो जाते हैं। पर बच्चों यही ग्रुप तो दिया गया है, उसको कोमा दिया है या अलग अलग करके लिखा गया, उससे कोई फर्क नहीं। क्यों? बच्चे कहेंगे सर पहले क्वेश्चन आते थे ना इस टाइप के ना, जैसे इसमें ना ऐसे कोमा होता था, नहीं, पर इसमें कोई कोमा नहीं है, तो ये ग्रुप दे दिए लेटर्स के, तो उससे कोई डिपेंड नहीं है। आपको नेक्स्ट ग्रुप क्या होगा लेटर्स का वही बताना है, पैटर्न वही होगा बच्चों। पोजीशन वैल्यू लिख लो RNZ, तो RNZ, फिर है VLD, VLD, फिर है ZJH, ZJH, next है DHL, DHL। अब यहां पर देखना बच्चों है क्या, +4 +4 फिर +4, 26 और 4 30, 30 26 से कितना ज्यादा 4, तो 4 और 4 कितना हो गया 8, और आठवें स्थान पर क्या अक्षर आता है H। 14 से 12 यानी 2 कम हुआ, फिर 2 कम हुआ, फिर 2 कम हुआ, फिर 2 कम कर देंगे तो क्या आ जाएगा 6, यानी क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों F। फिर 26 से 4 हो रहा है यानी 4 बढ़ रहा है, फिर 4 बढ़ रहा है, फिर 4 बढ़ रहा है, फिर 4 बढ़ा दीजिएगा, 12 और 4 16, यानी क्या आएगा P आएगा। तो प्यारे बच्चों इसी प्रकार यदि मैं कहूं तो क्वेश्चन का आंसर क्या बन जाएगा HFP, जो हमें ऑप्शन सी के अंदर दिया गया वही क्वेश्चन का क्या होगा राइट आंसर होगा। तो चलिएगा इसका भी बच्चों ये लास्ट वाला क्वेश्चन का भी आंसर अब मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे किस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। इसी के साथ कैपिटल लेटर सीरीज का जो चैप्टर था आपका alphabet series का, वो भी प्यारे बच्चों कंप्लीट हो चुका है। तो सीरीज के अंदर हमने नंबर सीरीज पढ़ लिया है, उसके साथ कॉन्टिन्यूअस पैटर्न सीरीज के जो क्वेश्चन है वो भी डिस्कस कर लिए हैं, साथ ही साथ alphabet series के जो क्वेश्चन बचे हुए थे वो भी हमने डिस्कस कर लिए हैं। तो यहां से हमारा सीरीज का चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, केवल इसमें बचता है वर्ड सीरीज, ठीक है ना। अब यानी शब्दों के भी वो पर क्या है, दो चार टाइप के ही क्वेश्चन आते हैं। तो वर्ड से रिलेटेड यानी शब्दों से संबंधित जो प्रश्न होंगे ना, यानी word series, word analogy, word classification, तो उन सभी की मैं एक ही क्लास लूंगा। तो अगली क्लास के अंदर हम एनालॉजी का चैप्टर स्टार्ट करेंगे और उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो आप सभी को यदि पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और जिन क्वेश्चंस के आंसर मैंने आपसे पूछे हैं उन सभी क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताएं। क्लियर है बच्चों? और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं फिर से बता रहा हूं कि डेली 1 बाय 1 आपकी क्या है वीडियोज अवेलेबल हो रही है।
हफ्ते में 3 दिन, डेली नहीं पर बच्चों हफ्ते में 3 दिन आपको वीडियो मिल रही है, ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को। तो कंटेंट तो मैं लगातार स्पीड से पढ़ाता जा रहा हूं, पर कहीं ना कहीं अभी तक आप लोगों ने मुझे लगता है बुक्स परचेज नहीं किए, तो जल्दी से बुक्स को भी परचेज कर लीजिएगा ताकि साथ के साथ आपकी क्या है प्रैक्टिस भी होती रहे। तो चलिएगा स्टूडेंट्स, मिलते हैं हम अगली क्लास में नए चैप्टर के साथ। Till then take care, good bye.